Morning students today I will teach English English में आज हम लोग पढ़ेंगे use of he and she he और सी का यूज़ ही मीन्स वह सी मीन्स भी वह। ही का यूज़ बॉयज़ के लिए होता है और सी का यूज़ गर्ल्स के लिए। देखिए he we use he for a boy brother man father uncle grandfather son हम लोग ही का यूज़ किसके साथ करते हैं? Boy brother man father uncle grandfather and son यानी कि लड़का, भाई, आदमी, पिता, अंकल यानी चाचा ग्रैंडफादर यानी दादा एंड पुत्र के साथ। इनके साथ हम लोग किसका यूज़ करते हैं? ही का। और इसके H I S his we use his with he group और जो है ही के साथ ही ग्रुप के साथ हम लोग हिज का यूज़ करते हैं। जैसे उसके पास क्या है? उसके पास पेन है, उसके पास कॉपी है तो इसके साथ हम लोग हिज का यूज़ करते हैं। इसी तरह से देखिए she S H E she we use she for a girl sister woman mother aunt grandmother and daughter और वी का सी का यूज़ हम लोग किसके साथ करते हैं? गर्ल्स मीन्स लड़की सिस्टर मीन्स बहन वोमेन मीन्स औरत मदर मीन्स माता आंट मीन्स चाची ग्रैंड मदर मीन्स दादी एंड डॉटर मीन्स पुत्री। इनके साथ हम लोग क्या यूज़ करते हैं? सी का यूज़। और इसके इसका जो है सी के ग्रुप के साथ क्या यूज़ करते हैं? हर। उसके पास या उनके पास क्या है? उनके पास पर्स है, उनके पास बैग है तो हम लोग हर का यूज़ करेंगे सी के साथ और ही के साथ हिज का। देखिए he is mister mister Rao ये वो मिस्टर रॉ हैं। His coat is black उनका कोट ब्लैक है। He is a policeman वह एक पुलिसमैन है। His uniform is brown उसका यूनिफॉर्म ब्राउन है, यानी कि ही के साथ हिज का, उनका या उसका के साथ हिज का यूज़ करेंगे। यह है she is Mrs Anita, वह मिसेस अनीता है। हर पर्स इज़ रेड, उनका पर्स जो है वो रेड है। शी इज़ मिसेस मैरी, वह मिसेस मैरी है। हर क्लॉथ और वाइट, और इनका कपड़े जो है वो वाइट है। तो हम लोग सी के साथ हर का यूज़ करते हैं। अब देखिए, यह है आपके बुक का एक्सरसाइज। यहाँ पे कुछ दिए हुए हैं वर्ड्स और इसमें से आपको ही के यूज़, ही का छांट के अलग करना है और सी का अलग छांट के करना है। तो देखिए, सी ओ सी के कॉक, कॉक क्या है? वो मुर्गा, मुर्गा मीन्स मुर्गा है तो वो क्या है? He. S I R sir, sir भी वाई में आता है तो ये ही में। L I O N lion mean शेर, ये भी ही के साथ। K I N G king, king means Raja. P R I N C prince, prince means Rajkumar. O X ox, ox means बैल। S O N son, son means पुत्र।
T I G R E tiger tiger means बाघ B U double L bull means सांड। ये सब जो है वो बॉयज़ में आते हैं, यानी कि ही के कैटेगरी में। तो ये हो गया, ही का छांट के अलग करेंगे। अब ये है सी का। सी में क्या है? काउ काउ मीन्स गाय, डॉटर मीन्स लड़की, लाइनेस मीन्स शेरनी, मैडम मीन्स, देखिए मैडम को, मैडम लेडीज़ को मैडम बोलते हैं, हैन मीन्स मुर्गी, क्वीन मीन्स रानी, प्रिंसेस मीन्स राजकुमारी, टाइग्रेस मीन्स बाघ जो होती है वो लेडीज़ का, और आंट मीन्स चाची। तो ये हो गया आपका सी कैटेगरी का, ये आपको छांट के अपने बुक में इसी तरह से लिखना है। फिर नेक्स्ट है आपका question, fill in the fill in with he she his or her. अब इसमें से आपको ही सी के साथ his and हर का यूज करना है। तो देखिए, this is my grandfather, ये मेरे, ये क्या बोल रहा है, ये मेरे ग्रैंडफादर यानी कि दादा हैं। तो दादा हैं तो क्या हुआ, ही का use. He has a stick, उन वह यह मेरे दादा हैं और उनके पास स्टिक है। His hair is white, उनके बाल क्या है, वाइट है। This is my grandfather, he has a stick, उनके पास स्टिक है और उनके बाल वाइट है। फिर नेक्स्ट है आपका Ajay is my brother, Ajay जो है वो मेरा भाई है। He is a painter, वह एक पेंटर है। क्या है, वह एक पेंटर है। His painting is good, उसकी पेंटिंग अच्छी है। This is प्रिया, यह प्रिया है। ये क्या बोल रहा है, यह प्रिया है। शी is my friend, वह मेरी फ्रेंड है। Her father is a doctor, उसके पाप पिताजी क्या है, डॉक्टर हैं। ये बोल रहा है कि शी is my friend, ये मेरी फ्रेंड है, वह मेरी फ्रेंड है और उसके पापा जो है वो डॉक्टर हैं। तो उसी के साथ हर और ही के साथ हिज का यूज करेंगे। ये देखिए अब अपनी कॉपी में सी डब्ल्यू डालेंगे, आज का डेट डालेंगे आप लोग और इसको लिखेंगे। देखिए use of he and she, आपका ये हेडिंग है। तो यह है आपका is a boy, तो ये बॉय है तो इसके साथ आपको क्या लिखना है, he, H E he, he is a boy. और नेक्स्ट है आपका is a girl, मतलब कि वह एक लड़की है, तो क्या यूज करेंगे, she, S H E she, वह एक लड़की है। अब ये है इस मिस्टर राव, वह मिस्टर राव हैं, तो क्या लिखेंगे यहाँ पे, मिस्टर राव जो है वो जेंट्स है यानी कि बॉय है, तो इनके लिए ही।
He is Mister Rao. Coat is black, उनका कोट क्या है? ब्लैक है। तो क्या यूज करेंगे? His, H I S, his coat is black. Next है आपका इज मिसेज अनीता, यह वह मिसेज अनीता है। पर्स इज रेड, उनका पर्स जो है वो रेड है। तो यहाँ पे क्या लिखेंगे? सी, मिसेज है, अनीता यानी कि गर्ल है, तो S H E she, she is Mrs Anita. और यहाँ पे क्या लिखेंगे? Her, H E R her, her purse is red. ये आपका हो गया ही एंड सी का यूज। आप इसी तरह से अपनी कॉपी में लिखेंगे। Okay, thanks.